हलो दोस्तो, स्मार्ट काउंटिंग आरसनार के इस यूटूब चैनल पर आप सभी का स्वागत हैं और मैं हूं मोन सुथार तो दोस्तो आज की इस वीडियम हम बात करेंगे जो TCS on sales, जो income tax का जो नया प्रवीजन है, जो की 1 October 2000 से लागू हो चुका है तो उसकी इंट्रियम, जो sales invoice की इंट्रियम है, उसका वीडियम ओलेडी अप्लोड कर चुके हैं और आज की इस वीडियम हम बात करेंगे पर अगर कोई ऐसा दुकंदार, ऐसी कोई company जिसकी life is अपने sales invoice पे TCS लगाने की तो नहीं बनती, लेकिन जब वो अपने supplier से कोई goods purchase करता है, तो वो suppliers उस company को अपने sales invoice पे CGST और SGST tax के लवा, एक TCS tax है, वो भी उसे लगा कर देगा क्योंकि जैसा कि आप ये invoice देख रहे हो, इसमें seller है, smart trading company और इसका एक customer है, यानकि इसका एक buyers है, सत्यम enterprises smart trading company ने सत्यम enterprises को 30 स्तंबर 2020 तक 50 लाग से ज्यादा की turn or कर चुका है, यानकि smart trading company ने सत्यम enterprises को 50 लाग से ज्यादा की sale अभी तक 30 स्तंबर 2020 तक से पहले कर चुका है, तो अब उसके बाद में जब भी सत्यम enterprises smart trading से कोई goods purchase करेगा, तो हर invoice पे उसे TCS tax जो लग कि आएगा, लेक अपने customer को अपने sales invoice पे TCS tax नहीं लगा था, क्योंकि इसमें दोनों condition से ये बाहर है, एक तो इसकी financial year 1 अप्रेल 2019 से लेके 31 मार्क 2020 तक की जो turn or less की, वो 10 क्रोट से कम है, और अभी तक कोई इसका ऐसा कोई buyers नहीं है, ऐसा कोई customer नहीं है, सत्यम enterprises का, जिसने अभी तक सत्यम enterprises से कोई 50 लाग से जादा की goods purchase किया हो, तो अब सत्यम enterprises अपने books में इसकी entry किस तरीके से करेगा, अपने टेली software में, जो उसके पास TCS tax जो लख्या है वे invoice में, उसकी entry कैसे करेगा, तो दोस्तों आज ये सब कुछ हम practically रूप से से शेखने वाले हैं, तो आप से request है, आप इस कमेंट करके भी जुरूर बताना, अगर वीडियो आपको पसंद आई हो, तो आप इसे like share भी जुरूर कर देना, और चैनल पर पहली बार आए हो, और वीडियो आप मारा पहली बार देख रहे हो, तो आप इस चैनल को भी subscribe जुरूर कर लें, ताकि हमारी टेली, बीजी, मार पहली बार पहली बार पहली बार देख रहे हो, तो आपको समय समय पर मिलता रहेगा, तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का यह वीडियो, तो फिर्स मैंने टेली में एक सत्यम इंटरप्राइज़ जो की मारी कमपनी है, उसकी कमपनी मेंने एक OLED यहाँ पर create करके रखी विय और यही जो purchase invoice हमारे पास है, इसी कींटरियम टेली में करने वाले हैं, तो इसके लिए में accounting voucher के purchase voucher पर जाना पड़ेगा, तो फ्रेंट्स इससे पहले आपको एक बात और बता दूँ, अगर किसी भी party की, किसी भी company की अपने sales tax invoice पे TCS tax लगाने की लाइबटीज अगर उस उसे TCS tax जो हम enable करते हैं टेली में, उसे enable करने की जरूरत नहीं है, अब जैसे कि उसे केवल और केवल, strategy report पे हम जाएंगे, तो उसे केवल अपना JST tax है, जो हमेशा की तरह है, उसी को ही enable करना है, और उसे यह जो TCS tax है, यह enable नहीं करना है, अगर उसको अपने sales invoice पे TCS tax पर के आते हैं, तो भी इसको enable करने की जरूरत नहीं है, यह केवल sales invoice के लिए ही enable करने की जरूरत होती है, तो मैंने मैंसा की तरह इस GST को भी enable करके रखा हुए, और इसे मैं accept करूँगा, और उसके बार उस vouchers की मुझे entry करनी है, तो entry करने के लिए मैं, टेली के home page, यानिकी gateway टेली पे आके, accounting vouchers में आके, और purchase vouchers में इसकी entry करूँगा, तो एक बार voucher भी हम देख लेते हैं, और इस invoice का जो number हो है, 5847, तो 5847 हम भी इस voucher number में entry करेंगे, और उसके बार जो इस invoice की date हो है, 1 October 2020, तो मैं date change करनी है, तो date change करनी के लिए F2, और 1 October और supplier invoice number में हम 4847 हम इंटरप्रेस करेंगे, और जिस company से हमने goods purchase किया है, उसका laser भी मैंने create किया हुए, यानके smart trading company, और smart trading company का भी laser मेंने create किया हुए, आपको मैं दिखा देता हूँ, और smart trading company, ये मेरे लिए suppliers हैं, तो मैं इसे century credit में रखते हुए, और इसे में regular में रखते हुए, इसको save करूँगा, और उसके बाद में मैंने एक से goods purchase किया हुए, मोबाइल, तो उस mobile का stock item का नाम भी मैंने यहाँ पर create कर रहा है, तो इसको भी mobile, under में इसको मैं primary एक बार रखूँगा, और piece में रखते हैं इसको, और इसका जो GST वेगर है, वो सब कुछ मेरे को, यहीं पर ही enable करना पड़ेगा, अब इस पर TCS का आपको कोई भी किसी भी type की कोई strategy information आपको यहाँ पर show नहीं होगी, क्योंकि हमने इसको TCS को enable नहीं किया हुए, और interface करते हैं इसको save करेंगे, और quantities की एक है, और इसका जो taxable rate जो है, वो है 20,000 रुपे, तो 20,000 रुपे भी मैं यहाँ पर enter करूँगा, और यहाँ पर मुझे एक mobile purchase 18% के नाम सेक में purchase का laser already create किया हुए, वो भी आपको मैं बता देता हूँ, यह mobile purchase 18% और under में यह purchase count करेंगा, इस तरी के GST इस पर applicable है, और type of supply में इसको में goods रखते हैं इसको save करूँगा, और उसके बाद में में सांगी तरह है, cght tax और sght tax, अब यहाँ तक तो सब कुछ normal अभी तक चल रहा था, लेकिन अब जो एक निया laser आया है, TCS का, तो यह smart trading company के लिए के लाइबटी स्टेक्स हैं, और सत्यम enterprises के लिए एक तरीका का यह advanced tax बन जाएगा, income tax का, तो अब हमें यहाँ पर एक निया laser create करना पड़ेगा, वे TCS on purchase, तो मैं यहाँ पर short cut यह create करूँगा, इसके लिए else c, और नाम लिखूंगा यहाँ पर, TCS tax on purchase, अगर आप इसके आगे कोई financial year देना चाओ, तो आप दे सकते हो, इसे आपकी ज़्यादा और ज़्यादा असानी रहेगी, क्योंकि अब यह आपके हर साल TCS tax आपको लगता आएगा, तो आपने कौन सा TCS tax अपने income tax के एक wording है, इसके आगे भी लिख देता हूं, ताकि मैं उज़े पता चलते रहें, मुझे 20-21 में ने TCS इतना advance paid किया है, 21-22 में इतना किया है, 22-23 में इतना किया है, और इसे हम अंडर में रखेंगे current assessed, क्योंकि यह मरें के balance sheet का part है, जिस तरीके से हमारा advance tedious करता है, उसी तरीक में यहां पर जिस rate से TCS लग किया है, वो ही rate हमें यहां पर देनी पड़ेगी, अब जो TCS का rate है, वो 0.075%, तो 0.075% यहां पर मैं दूँगा, तो अब अगर tax की matching अगर हम करें, तो टेली ने यहां पर जो calculation करिये, वो 15 रुपे की करिये है, जबकि इस invoice में जो tax लग किया ह है, वो 17 रुपे और 17 पेसे का लग किया है, तो इस तरीक के अगर आपके टेली में जो miss miss की जो calculation हो रहे है, तो इसके लिए में एक option को enable करना पड़ेगा, आपको purchase voucher पे रहते वी, एक बारा प्रेस करना है, और एक बारा प्रेस करते वे आपको, एक option आपको मिलेगा, प्रेसरी option में, calculate tax on current subtotal, आप इस function को yes करना आपको पड़ेगा, तो मैं इसको yes करूँगा, और इंटर इंटर प्रेस करते से yes करूँगा, तो जैसे इसको मैं yes करूँगा, तो जो मेरी calculation है, वो age पर invoice के अनुसार ये 17 रुपे सतर पैसे की automatic ही calculation कर लेगा, taxable value plus cdst और sdst यानि की net mount पर ये 17 रुपे सतर पैसे का जो tax है, automatic ही calculate हो जाएगा, और मैं इसे interface करते विसे मैं, voucher को भी save करूँगा, अब ये TCS on purchase का जो हमने laser create किये, advance tax का, इसका effect कहां पर आएगा, इसका effect मारी balance sheet पर आएगा, तो इसको balance sheet पर हम देखेंगे, तो इसके detail में, alt F1 के साथ अगर देखूँगा, तो ये जो 17 रुपे सतर पैसे ये, इस current assets की side में, यहां पर अब show होने लग जाएगा, तो इस तरीके से ये TCS हमारा, जो purchase का tax है, 17 रुपे सतर पैसे का, ये मारा advanced income tax हो गया, जब हमारा income tax बनेगा, तो इसमें adjust हो जाएगा, अगर य income tax हमारा नहीं बनता है, नहीं कि जो हमारा net profit है, वो taxable की category income में नहीं आता है, तो ये 70 रुपे सतर पैसे कमे refund भी होएगा, तो दोस्तो वीडियो अगर आपको पसंद आई हो, तो आप इसे like share भी जरूर कर देना, और चैनल को अभी तक आपने subscribe भी नहीं किया, तो प्लीज मिलते हैं, नेक्ट वीडियो में एक नए टोपी के साथ,